Vedic Astro Kendra में दर्शकों आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। तो आज हम आपके सम्मुख जो ये लेकर के आए हैं राशिफल, ये बारह राशियों का राशिफल है और मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक। और ये जो राशिफल है महा अगस्त 2020 के लिए है, यानी कि जो महीना है अगस्त का 2020, उससे संबंधित है। लेकिन मित्रों, इससे पहले कि हम राशिफल की चर्चा आपके साथ करें, हमारे पास अनेकों अनेक प्रश्न ये आ रहे हैं, लोग थोड़ा कंफ्यूज हैं इसको, इसके विषय में राशिफल के कि ये उनकी राशि के आधार पर है, चंद्र राशि के आधार पर है या लगन के आधार पर है, किस आधार पर हम ये राशिफल उन तक पहुंचाते हैं। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि ये जो राशिफल है ये आपके लगन राशि पर आधारित होता है, जो तैयार होता है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो आइए चर्चा करते हैं सर्वप्रथम आपसे राशिफल के विषय में और मेष राशि के जो जातक हैं उनके विषय में हम आज सर्वप्रथम चर्चा करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आपके राशिफल के विषय में चर्चा करें, आपको इस विषय में भी जानकारी देंगे कि ग्रहों की गोचर में स्थिति क्या है, कौन ग्रह किस राशि में है, कहाँ उनका संचार हो रहा है, कब उनकी राशि परिवर्तन करेंगे वो इस माह में, ये सब जानकारी भी आपसे साझा करेंगे। तो आइए जानते हैं, सर्वप्रथम सूर्य ग्रह की चर्चा करते हैं कि सूर्य ग्रह जो वर्तमान में है वो कर्क राशि में अपनी जो इनकी मित्र राशि है उसमें इनका संचार चल रहा है तथा 2 अगस्त से इनकी जो युति है वो अपने समग्रह बुध के साथ बनेगी इसी राशि में, जो कि 16 अगस्त तक बनी रहेगी कर्क राशि में। और उसके बाद इनका है राशि परिवर्तन होना है 16 अगस्त को सूर्यदेव का। तो सूर्यदेव जो हैं वो 16 अगस्त को अपना राशि परिवर्तन करेंगे कर्क राशि से निकल करके, और ये अपनी स्वयं की राशि सिंह में प्रवेश करेंगे। जो कर्क राशि है मित्रों, जहां पर अभी वर्तमान में संचार सूर्यदेव का चल रहा है, ये जो कर्क राशि है ये आपके कुंडली के चतुर्थ भाव में स्थित है, यानी फोर्थ हाउस। और जब ये सिंह राशि में प्रवेश करेंगे 16 अगस्त को, तो सिंह राशि आपके कुंडली के पंचम भाव में स्थित है। आगे चर्चा करते हैं हम आपसे मंगल ग्रह के विषय में। तो मित्रों, मंगल ग्रह जो हैं वो वर्तमान में अपनी मित्र राशि मीन में संचार कर रहे हैं, उदय एवं मार्गी अवस्था में। लेकिन इनका भी राशि परिवर्तन होना है। ये भी 16 अगस्त को इस राशि से निकल करके, यानी अपनी मित्र राशि मीन से निकलेंगे और अपनी स्वयं की राशि मेष में प्रवेश करेंगे।
अब आपको बताना चाहेंगे कि जहां पर अभी वर्तमान में मंगल ग्रह का जो संचार चल रहा है अपनी मित्र राशि मीन में, तो ये मित्र राशि जो इनकी मीन है ये आपके कुंडली के द्वादश भाव में स्थित है, जिसको हम ट्वेल्थ हाउस भी कहते हैं। और जब ये 16 अगस्त को इस राशि से निकल करके अपनी स्वयं की राशि मेष में प्रवेश करेंगे तो मेष राशि जो है वो आपके कुंडली के प्रथम भाव में है, जिसको हम लगन भाव भी कहते हैं, फर्स्ट हाउस। आगे चर्चा करते हैं बुध ग्रह की। तो मित्रों, बुध ग्रह जो है वो 2 अगस्त को अपनी मिथुन राशि से निकलेंगे, राशि परिवर्तन करेंगे। अभी 1 अगस्त को वो 1 अगस्त तक वो रहेंगे मिथुन में, लेकिन 2 अगस्त को वो अपनी स्वयं की राशि मिथुन से निकल करके और अपनी जो उनकी शत्रु राशि कर्क है उसमें उनका प्रवेश हो जाएगा 2 अगस्त को, उदय एवं मार्गी अवस्था में, जहां इनकी युति अपने मित्र ग्रह सूर्य के साथ बनेगी कर्क राशि में। लेकिन 5 अगस्त को ये पूर्व में अस्त हो जाएंगे सूर्य के नजदीक आने से, तथा सत्रह अगस्त को ये अपनी शत्रु राशि कर्क को मतलब उससे निकलेंगे, परिवर्तन होगा इनका राशि का, और कर्क राशि से निकल करके 17 अगस्त को ये अपनी मित्र राशि सिंह में प्रवेश कर जाएंगे। और सिंह राशि आपको बता ही चुके हैं आपके कुंडली के पंचम भाव में स्थित है, और कर्क राशि आपके कुंडली के चतुर्थ भाव में स्थित है। और जब इनका प्रवेश 17 अगस्त को अपनी मित्र राशि सूर्य, जो सूर्य की राशि कहलाती है, उसमें इनका प्रवेश होगा आपके कुंडली के पंचम भाव में, तो वहां पर इनकी युति अपने मित्र ग्रह सूर्य के साथ बनेगी और वो युति इनकी माह के अगस्त माह के अंत तक बनी रहेगी। आगे चर्चा करते हैं गुरु बृहस्पति। तो मित्रों, गुरु बृहस्पति जो हैं वो अपनी स्वयं की राशि धनु में अपने समग्रह केतु के साथ पूरे माह इसी प्रकार संचार करते रहने वाले हैं। उनका संचार इसी प्रकार होता रहेगा अपनी स्वयं की राशि धनु में अपने समग्रह केतु के साथ। और इनकी जो धनु राशि जिसमें इनका संचार चल रहा है, जो इनकी अपनी राशि है स्वयं की केतु के साथ, ये जो राशि है आपके कुंडली के नवम भाव में स्थित है। तो मित्रों, इसको नाइन्थ हाउस भी कह देते हैं। आगे चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह की। तो मित्रों, शुक्र ग्रह जो है वो मार्गी एवं उदय अवस्था में अपनी मित्र राशि वर्तमान में मिथुन में है। 1 अगस्त को इनका ये प्रवेश करेंगे अपनी मित्र राशि मिथुन में, वृष अपनी स्वयं की राशि वृषभ से निकल करके। माह के शुरू में आरंभ में ही इनका राशि परिवर्तन हो रहा है 1 अगस्त को, जिसमें कि ये अपनी, जैसा हमने कहा कि अपनी स्वयं की वृषभ राशि से निकलेंगे और अपनी मित्र राशि मिथुन में प्रवेश करेंगे उदय एवं मार्गी अवस्था में। तथा यहां पर इनकी जो युति है वो अपने मित्र ग्रह राहु के साथ बनने जा रही है, जो कि पूरे माह इसी प्रकार बनी रहेगी। और जो ये मिथुन राशि है ये आपके कुंडली के तृतीय भाव में स्थित है, जिसको हम थर्ड हाउस भी कहते हैं।
शनि ग्रह, शनि ग्रह जो है वो अपनी स्वयं की राशि मकर में उदय एवं वक्री अवस्था में पूरे माह इसी प्रकार संचार करते रहने वाले हैं। ये वक्री अवस्था का मतलब आपको हम आगे भी कई बार बता चुके हैं, टेढ़ी चाल, उल्टी चाल, उल्टी चाल से वो चल रहे हैं, उनकी चाल उल्टी है इस समय और उदय अवस्था में है, लेकिन पूरे माह वो अपनी स्वयं की राशि मकर में ही संचार करते रहेंगे। और ये मकर राशि आपके कुंडली के दशम भाव में, जिसको हम टेंथ हाउस भी कहते हैं, उसमें स्थित है। अब राहु ग्रह की चर्चा करते हैं। राहु ग्रह कहाँ पर है? तो मित्रों, राहु ग्रह जो है वो अपनी उच्च राशि मिथुन में अपने मित्र ग्रह शुक्र के साथ पूरे माह इसी प्रकार उनका संचार चलता रहने वाला है। और जैसा कि आपको हमने कहा अभी कुछ देर पहले कि मिथुन राशि आपके कुंडली के तृतीय भाव यानी कि थर्ड हाउस में स्थित है। अब केतु ग्रह की चर्चा करते हैं। केतु ग्रह जो हैं वो अपनी उच्च उच्च राशि और अपनी सम राशि धनु में अपने सम ग्रह गुरु बृहस्पति के साथ पूरे माह इसी प्रकार संचार करते रहने वाले हैं। और ये जो जहां पर हमने आपको कहा भी कि केतु गुरु बृहस्पति के साथ जो संचार करते रहेंगे पूरे माह, पूरे अगस्त के महीने में धनु राशि में, ये धनु राशि आपको हमने अभी बताया कि ये आपके कुंडली के नवम भाव यानी नाइन्थ हाउस में स्थित है। तो मित्रों, ये थी पूरी ग्रहों की स्थिति इस माह अगस्त की, जिसके आधार पर आपका हमने राशिफल तैयार किया है। आइए अब चर्चा करते हैं आपके राशिफल के विषय में, और सर्वप्रथम हम आपके साथ चर्चा करेंगे आपके व्यवसाय के विषय में। तो आइए दर्शकों, चर्चा करते हैं आप मेष राशि के जातकों से आपके व्यवसाय को लेकर के कि इस माह अगस्त 2020 में आपका व्यवसाय कैसा रहने वाला है। तो मित्रों, इस माह आप मेष राशि के जो जातक हैं उनकी जो ग्रहों की स्थिति को देखने से ये मालूम होता है कि आपके रोजगार या व्यापार से संबंधित जो भी गतिविधियां हैं वे सामान्य रूप से ही चलने वाली हैं। थोड़ी बहुत समस्याओं का भी आपको उसमें सामना करना पड़ सकता है, उसमें भी कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है अगर ऐसा हो। तथा जो आपके कार्य एक निश्चित अवधि में पूरे हो जाने चाहिए थे उनमें भी कुछ विलंब होने की संभावना बनी रहेगी, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता। इस माह आपका स्वभाव भी कुछ आलसी स्वभाव जिसको कहते हैं, उसके कारण भी आपके कार्यों में कुछ विलंब जो है वो पैदा हो सकता है। यह स्थिति अभी आने वाले कुछ समय तक ऐसे ही बनी रहने वाली है मित्रों। हालांकि माह मध्य से और जब मंगल अपना राशि परिवर्तन करेंगे तो आपके व्यवसाय या कार्य क्षेत्र में अवश्य ही सुधार आपको देखने में आएगा। तो आपका जो व्यवसाय है या कार्य क्षेत्र, उसमें आपको निश्चित रूप से सुधार देखने में आएगा।
आपके आत्मविश्वास में भी बढ़ोतरी होगी उस समय पर, तथा उसके कारण जो भी कार्यों में विलंब हो रहा था, जो समस्याएं आ रही थी किसी भी कारण से, उनको आप जल्द से जल्द पूरी निष्ठा के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ पूरा करने की कोशिश करेंगे, पूरी मेहनत के साथ। और इतना ही नहीं, <clears throat> आपके इस कार्यशैली को देख करके जो आपके अपने विभाग में कार्यरत सभी लोग होंगे वो भी चकित हो जाएंगे। और इसी अवधि में आपको क्रोध की भी कुछ अधिकता रह सकती है मित्रों, इस समय अवधि में, जिस पर आपको नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। माह के अंत में आपको अपने कार्य क्षेत्र में सामान्य से ऊपर परिणामों की प्राप्ति होगी इस माह। वित्तीय स्थिति, माह के आरंभ से और मध्य के बीच आय में आप कमी महसूस करेंगे, कमी पूरी महसूस की जाएगी आपके द्वारा आय की। हालांकि माह मध्य के उपरांत आय में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो सकती है। आय के लिहाज से तो यह माह आपका सामान्य रहने की ही संभावना बन रही है। प्रेम संबंध, प्रेम संबंधों की भी चर्चा करते हैं कि इस माह आपको कितना ग्रहों का सहयोग प्राप्त होने जा रहा है, कितना नहीं होने जा रहा है, आइए जानते हैं। तो यह माह मित्रों आपके प्रेम संबंधों को लेकर के उत्साहवर्धक नहीं रहेगा। माह के मध्य तक बहुत ही साधारण स्तर की आपके जो जहां भी प्रेम संबंध होंगे वहां आपकी मित्रता रह सकती है, बहुत साधारण स्तर पे। और उस मित्र उस मित्रता से आपको कुछ हासिल होने वाला नहीं है। इसीलिए यह कह सकते हैं हम यहाँ पर कि यह माह इस कार्य के लिए उपयुक्त नहीं रहेगा। ग्रहों का पूरा सपोर्ट आपको मिल नहीं रहा है इस माह। पारिवारिक संबंध, तो मित्रों बताना चाहेंगे आपके पारिवारिक संबंधों के विषय में कि इस माह आप जो हैं, आपके पारिवारिक जो संबंध हैं अपने परिवार के सदस्यों के साथ कुछ गलतफहमियां पैदा हो सकती हैं आपके बीच में, पारिवारिक सदस्यों के बीच में, और पिता पुत्र के बीच में भी कुछ मतभेद पैदा हो सकते हैं वैचारिक। विवाहित व्यक्तियों के वैवाहिक जीवन में भी थोड़ी बहुत अशांति का माहौल पैदा होगा। लेकिन अगर आप अपने घर में नवजात शिशु के आने का इंतजार कर रहे हैं, नए मेहमान का, तो आपको माह के मध्य से और माह के अंत तक कुछ अच्छी खुशखबरी इस विषय में प्राप्त हो सकती है। शिक्षा, इस माह जो छात्र अपनी शिक्षा प्राप्ति को लेकर प्रयास कर रहे हैं उन्हें माह मध्य के उपरांत अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन अपने प्रयासों में किसी भी प्रकार की कमी आप ना आने दें, यही हमारा आपके लिए सुझाव है। संतान, माह के मध्य तक तो आपको अपनी संतान के द्वारा सामान्य परिणामों की ही प्राप्ति होने जा रही है, मगर माह के उपरांत आपको अपनी संतान के द्वारा बहुत ही उत्तम परिणामों की प्राप्ति होगी। उनको उनके उत्तम कार्यों के लिए सम्मानित भी किया जा सकता है, जिसको देख करके आप गर्व भी महसूस करेंगे। स्वास्थ्य, तो बताना चाहेंगे मित्रों, इस माह के मध्य तक तो स्वास्थ्य में थोड़ी ज़्यादा कमी रह सकती है। माह मध्य से अंत के बीच की जो है वो अपेक्षाकृत स्वास्थ्य के प्रति आप लापरवाह ना हो, अन्यथा आपको स्वास्थ्य संबंधित समस्या ज़्यादा पैदा हो सकती है। तो ये था स्वास्थ्य को लेकर के। उपाय कौन से और कैसे किए जाएं ताकि जो समस्याएं आ रही हैं स्वास्थ्य को लेकर के या और चीज़ों को लेकर के उनमें कमी हो और उन उन उपायों से आपको लाभ प्राप्त हो। वो हैं उपाय, बहुत सरल और छोटे उपाय हैं, वो आपको हम बता रहे हैं। सर्वप्रथम तो एक मंत्र बता रहे हैं और ये जो मंत्र है बहुत लघु मंत्र है। महामृत्युंजय का अगर आप पूरा मंत्र कर सकते हैं, कंप्लीट मंत्र, तो तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन अगर आप नहीं करने के योग्य हैं, उसमें तो आपको परेशानी महसूस होती है, तो आप ये छोटा मंत्र कर लें, जिसको लघु मंत्र कहते हैं, महामृत्युंजय का। और ये मंत्र है ओम होम जूम सह ओम। ये है मंत्र। इस मंत्र का आप जाप करें, एक माला या तीन माला। और जो छात्र हैं, जो स्टडी कर रहे हैं, उनको क्या करना है, उनके लिए ये मंत्र है जो मैं दे रहा हूँ, अभी बताऊंगा आपको, बोलूँगा। इस मंत्र का एक या तीन माला प्रतिदिन जाप करें छात्र जो लोग हैं। ओम ऐं महासरस्वतये नमः, ये है मंत्र, बड़ा सिंपल, साधारण। और केले के वृक्ष की पूजा करें प्रत्येक दिन, प्रत्येक गुरुवार को। और बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिला सकते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। ये छोटे-छोटे कुछ उपाय हैं, इनको पूरे माह कीजिएगा दर्शकों, निश्चित रूप से आपको उसका लाभ प्राप्त होगा। तो ये था मित्रों, आप सिंह राशि के जो जातक हैं उनका राशिफल। आपको ये पसंद आया तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही जो हमारा बेल आइकन है उसको अवश्य दबाएं ताकि जो भी आने वाले नए वीडियोस हैं हमारे कार्यक्रमों के वो आप तक आसानी से पहुंच सकें और आप उनका भी समयानुसार लाभ प्राप्त कर सकें। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।